किसान भाइयों, अगर हम बात करें लहसुन और प्याज की तो उनकी सबसे बड़ी समस्या होती है पीलापन और जड़ सड़न। जड़ में कीड़े लगना, जड़ सड़न होना और उसका पिलासपन पौधे का। तो किसान भाइयों, यह समस्या लहसुन प्याज में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि लहसुन और प्याज एक बहुत ही कठिन, मतलब एक कहें तो एक बहुत मेहनत वाली खेती है। उसमें क्या है कि आपको उसकी केयर थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लहसुन और प्याज में जो जड़ सड़न और पिलासपन आती हैं उनको हम कैसे रोकें। तो इसकी जानकारी हम आपको वीडियो में देंगे, तो आप वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें। किसान भाइयों, अगर हम बात करें जड़ सड़न की तो वह कुछ फंगस और न्यूट्रिशन की कमी की वजह से होती हैं। कुछ हानिकारक फंगस होती हैं जो कि पौधे की जड़ में लग जाती है और उसे सड़ने पे मजबूर कर देती हैं। तो किसान भाइयों, हम आपको बताएंगे कि उसके लिए आपको क्या करना है। तो किसान भाइयों, जब भी आपको वो मतलब लहसुन या प्याज में पिलासपन दिखे या जड़ सड़न की समस्या हो या नहीं भी हो, तो आप जो सुमिटोमो कंपनी का haru Fungicide है उसको स्प्रे करें। यदि आपके फसल में समस्या है या नहीं है तो भी आप उसको स्प्रे कर दें। अगर नहीं होगी तो वो आने नहीं देगा और अगर होगी तो वो उसको वहीं के वहीं रोक देगा। और किसान भाइयों, पौधे में न्यूट्रिशन की कमी की पूर्ति करने के लिए आप haru Fungicide के साथ में सुमिटोमो कंपनी का जो laatu micronutrition होता है उसे भी ज़रूर यूज़ करें। इन दोनों प्रोडक्ट की जानकारी किसान भाइयों आपको हमारे channel पर जाके वीडियो देखने पर मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, जो सुमिटोमो कंपनी है वो एक जापानी कंपनी है और आप जानते हैं कि जापानी लोग चाइना जैसे डुप्लीकेट प्रोडक्ट नहीं बनाते, उनके प्रोडक्ट अच्छे रहते हैं और क्वालिटी रहती है। तो किसान भाइयों, आप इन दोनों प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं, आपको इनको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। किसान भाइयों, इन दोनों प्रोडक्ट की जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब channel पर जाके पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कितना डोज है, क्या इसकी कार्यविधि हो और इनको कैसे मतलब फसल में यूज़ करना है। तो किसान भाइयों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।